प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में सर्दियों के चलते हरे चारे की समस्या पैदा हो जाती है और पशुओं के लिए सूखे चारे का प्रयोग होता है। इसी समस्या को देखते हुए सिरमौर ज़िले के कृषि विज्ञान केंद्र धौलाकुआं में कृषि वैज्ञानिकों ने हरे चारे को लेकर एक प्रदर्शनी खेत तैयार किया है। कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक डॉक्टर सौरभ ने बताया कि इसमें पशु चारा, बरसीम और मक्खन घास को लगाया गया है, जो पशुओं में दूध की क्षमता को बढ़ाता है। वहीं एक गुणवत्तापूर्ण चारा भी माना जाता है। उन्होंने बताया कि ये दोनों चारे एक ही खेत में लगाए गए हैं और किसान इससे लाभान्वित हो सकते हैं।
हमने ये चारा फसल उत्पादन हमारा क्षेत्र है। इसमें इस समय हमने बरसीम और राई ग्रास, जिसको किसान मक्खन ग्रास नाम से भी जानते हैं, इन दो फसलों को लगा रखा है। इनका क्या फ़ायदा है कि सर्दी के दिनों में इन दो को लगाएँगे तो जितनी हमारी सर्दी में क्या है बरसीम की ग्रोथ थोड़ी कम रह जाती है, तो उस समय जो पैदावार देगा हमारा मक्खन ग्रास देगा। जैसे ही थोड़ा टेम्परेचर राइज करेगा फरवरी के बाद, तो हमारी बरसीम की दोबारा से कटिंग आनी शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से दो फसलें जो है हमने यहाँ इस खेत में लगा रखी है। इसके अलावा किसान भाई जो है रबी के मौसम में जिसमें अभी सर्दी रहती है, बरसीम हो गया, मक्खन ग्रास हो गया, जई होगी, ये लगा सकते हैं ताकि पशुओं को हरा चारा उपलब्ध कराएँ। सूखे के साथ मिक्स करके ये हम जो है चारे का प्रबंधन कर सकते हैं।